ओम शांति। प्रेम के सागर परमात्मा हम बच्चों से कहते हैं, मीठे बच्चे, याद में रहो तो दूर होते भी साथ में हो। याद से साथ का भी अनुभव होता है और विकर्म भी विनाश होते हैं। प्रश्न है, दूरदेशी बाप बच्चों को दूरांदेशी बनाने के लिए कौन सा ज्ञान देते हैं? उत्तर, आत्मा कैसे चक्र में भिन्न भिन्न वर्णों में आती है, इसका ज्ञान दुरांदेशी बाप ही देते हैं। तुम जानते हो अभी हम ब्राह्मण वर्ण के हैं, इसके पहले जब ज्ञान नहीं था तो शूद्र वर्ण के थे, उसके पहले वैश्य वर्ण के थे। दूर देश में रहने वाला बाप आकर यह दूरांदेशी बनने का सारा ज्ञान बच्चों को देते हैं। गीत है, जो पिया के साथ है उसके लिए ज्ञान की बरसात है। ओम शांति। जो ज्ञान सागर के साथ है उनके लिए ज्ञान बरसात है। तुम बाप के साथ हो ना, भगवान तो मास्टर ज्ञान का अथॉरिटी बना रहा है हमें, वो स्वयं तो ज्ञान से भरपूर है ही, हमें भी बना रहा है। भल विलायत में हो वह कहाँ भी हो, साथ हो, दिल से तो बाबा के साथ है ना, याद तो रखते हो ना। जो भी बच्चे याद में रहते हैं वह सदैव साथ में हैं। याद में रहने से साथ रहते हैं और विकर्म विनाश होते हैं। फिर शुरू होता है विकर्माजीत संवत। फिर जब रावण राज्य होता है तब कहते हैं राजा विक्रम का संवत। वह विकर्माजीत, वह विक्रमी। अभी तुम विकर्माजीत बन रहे हो, है ना। अभी हम योग बल से विकर्मों पर विजय प्राप्त कर रहे हैं, अपने हिसाब किताब विकर्म के चुक्त करके विक्रमी बनते हैं। फिर तुम विक्रमी बन जाएंगे। इस समय सभी अति विकर्मी हैं, क्योंकि पांच विकारों के वश है तो विकर्म तो करते रहते हैं। किसको भी अपने धर्म का पता नहीं है। आज बाबा एक छोटा सा प्रश्न पूछते हैं। सतयुग में देवता यह जानते हैं कि हम आदि सनातन देवी देवता धर्म के हैं। जैसे तुम समझते हो हम हिंदू धर्म के हैं, कोई कहेंगे हम क्रिश्चियन धर्म के हैं, वैसे वहाँ देवता अपने को देवी देवता धर्म का समझते हैं। विचार की बात है ना। वहाँ दूसरा कोई धर्म तो है नहीं जो समझे कि हम फलाने धर्म के हैं। बट ऑब्वियस अगर दूसरा कोई धर्म होगा तो डिवीजन होगा ना कि ये देवी देवता धर्म का है, ये फलाने धर्म का है। परंतु जब दूसरा कोई धर्म ही नहीं है तो उसका नाम भी नहीं लेते इतना। यहाँ बहुत धर्म है तो पहचान देने के लिए अलग अलग नाम रखे हैं।
वहाँ तो है ही एक धर्म, इसलिए कहने की दरकार नहीं रहती कि हम इस धर्म के हैं। उनको पता भी नहीं है कि कोई धर्म होते हैं। उनकी ही राजाई है, एक राजा ही है ना, एक भाषा, एक राज्य, एक ही महाराजा। अभी तुम जानते हो हम आदि सनातन देवी देवता धर्म के हैं। देवी देवता और कोई को कहा नहीं जा सकता। पतित होने कारण अपने को देवता कह नहीं सकते। पवित्र को ही देवता कहा जाता है। वहाँ ऐसी कोई बात होती नहीं, कोई से भेंट नहीं की जा सकती। अभी तुम संगम युग पर हो, जानते हो आदि सनातन देवी देवता धर्म फिर से स्थापन हो रहा है। वहाँ तो धर्म की बात ही नहीं है, है ही एक धर्म। यह भी बच्चों को समझाया है। यह जो कहते हैं महाप्रलय होती है, अर्थात कुछ भी नहीं रहता, यह भी रॉन्ग हो जाता है। बाप बैठ समझाते हैं, राइट किया है। शास्त्रों में तो जलमय दिखा दी है। बाप समझाते हैं सिवाय भारत के बाकी जलमय हो जाती है। सारी दुनिया जो है, सारे भारत के सिवाय जो भी राज्य, जो भी देश, जो भी खंड है, वो सारे जलमय हो जाने हैं। इतनी बड़ी सृष्टि क्या करेंगे? एक भारत में ही देखो कितने गांव हैं। पहले जंगल होता है, फिर उनसे वृद्धि होती जाती है। वहाँ तो सिर्फ तुम आदि सनातन देवी देवता धर्म के ही रहते हो। यह तुम ब्राह्मणों की बुद्धि में बाबा धारणा करा रहे हैं। अभी तुम जानते हो ऊंच ते ऊंच शिव बाबा कौन है, उनकी पूजा क्यों की जाती है, अक आदि के फूल क्यों चढ़ाते हैं। वह तो निराकार है ना। कहते हैं नाम रूप से न्यारा है, परंतु नाम रूप से न्यारी कोई चीज़ तो होती नहीं। तब क्या है जिसको फूल आदि चढ़ाते हैं? पहले पहले पूजा उनकी होती है, मंदिर भी उनके बनते हैं, क्योंकि भारत की और सारे दुनिया के बच्चों की सर्विस करते हैं। मनुष्यों की ही सर्विस की जाती है ना। इस समय तुम अपने को देवी देवता धर्म के नहीं कहला सकते। तुमको पता भी नहीं था कि हम देवी देवता थे, फिर अभी बन रहे हैं। अभी बाप समझा रहे हैं तो समझाना चाहिए। यह नॉलेज सिवाय बाप के कोई दे न सके। उनको ही कहते हैं ज्ञान का सागर, नॉलेजफुल। गाया हुआ है रचता और रचना को ऋषि मुनि आदि कोई भी नहीं जानते। नेति नेति करते गए हैं। जैसे छोटे बच्चे को नॉलेज है क्या? जैसे बड़े होते जाएंगे बुद्धि खुलती जाएगी, बुद्धि में आता जाएगा विलायत कहाँ है, यह कहाँ है।
तुम बच्चे भी पहले इस बेहद की नॉलेज को कुछ भी नहीं जानते थे। यह भी कहते हैं, भल हम शास्त्र आदि पढ़ते थे, परंतु समझते कुछ भी नहीं थे। ब्रह्मा बाबा तो सारा शास्त्र पढ़ा है, कितनी बार रोज़ गीता का अध्ययन करते थे, परंतु बाबा कहते सब पढ़ते हुए भी जैसे कुछ नहीं जानते थे। मनुष्य की इस ड्रामा में एक्टर का पार्ट है। सारा खेल दो बातों पर बना हुआ है, भारत की हार और भारत की जीत। भारत में सतयुग आदि के समय पवित्र धर्म था, इस समय है अपवित्र धर्म। अपवित्रता के कारण अपने को देवता नहीं कह सकते हैं, फिर भी श्री श्री नाम रख देते हैं। लेकिन श्री माना श्रेष्ठ, मनुष्य तो अभी पतित हो चुके हैं ना, तो श्रेष्ठ कैसे कहे जा सकते हैं? श्रेष्ठ कहा ही जाता है पवित्र देवताओं को। श्रीमद् भगवानुवाच कहा जाता है ना। अब श्री कौन ठहरे? जो बाप के सम्मुख सुनकर श्री बनते हैं या जिन्होंने अपने को श्री श्री कहलाया है। दोनों ऑप्शन दिए बाबा ने। जो अभी ज्ञान सुनते हैं, श्रीमत पर चलते हैं, वो श्री श्री ठहरे, या जो अभी मनुष्य अपने आप, अपने आप को श्री श्री कहलाते हैं। बाप के कर्तव्य पर जो नाम पड़े हैं वह भी अपने ऊपर रखा दिए है। यह सब है रेजगारी। बाबा के जो कर्तव्यवाचक नाम है भोलानाथ, तो कईयों का नाम भोला रखा हुआ है। इस प्रकार से जो बाबा के, भगवान के कर्तव्यवाचक नाम रखे वो मनुष्यों के भी रख दिए, तो बाबा कहते ये सब है रेजगारी। फिर भी बाप कहते हैं बच्चों एक बाप को याद करते रहो। यह वशीकरण मंत्र है। जितना बाबा को याद करेंगे ना, विकर्म विनाश होंगे और आत्मा उतनी प्योरीफाई होती जाएगी। तुम रावण पर जीत पहन जगत जीत बनते हो। घड़ी घड़ी अपने को आत्मा समझो। यह शरीर तो यहाँ पांच तत्वों का बना हुआ है, बनता है, छूटता है, फिर बनता है। अब आत्मा तो अविनाशी है। अविनाशी आत्माओं को अब अविनाशी बाप पढ़ा रहे हैं संगम युग पर। भल कितने भी विघ्न आदि पड़ते हैं, माया के तूफान आते हैं, तुम बाप की याद में रहो। तुम समझते हो हम ही सतो प्रधान थे, फिर तमो प्रधान बने हैं। तुम्हारे में भी नंबरवार जानते हैं। तुम बच्चों की बुद्धि में है हमने ही पहले पहले भक्ति की है। ज़रूर जिसने पहले पहले भक्ति की है उसने ही शिव का मंदिर बनाया, क्योंकि धनवान भी वह होते हैं ना। बड़े राजा को देख और भी राजाएं और प्रजा भी करेंगे। यह सब है डिटेल की बातें।
एक सेवन, एक सेकंड में जीवन मुक्ति कहा जाता है ना। हाँ, क्योंकि जैसे ही आत्मा ये शरीर छोड़ेगी तो जीवन मुक्त हो जाएगी। जब हम परमधाम जाएंगे तो एकदम जीवन मुक्त स्थिति में होंगे, है ना। सतयुग में भी कोई बंधन नहीं होगा, शरीर का या रिश्तेदारों का या विकर्म नहीं होंगे, तो कोई स्थूल बंधन नहीं होगा, इसलिए वहाँ भी जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव करेंगे। फिर कितने वर्ष लग जाते हैं समझाने में। ज्ञान तो सहज है, उसमें इतना टाइम नहीं लगता है जितना याद की यात्रा पर लगता है। याद की यात्रा में ही मेहनत है ना, ज्ञान तो समझ जाते हैं। पुकारते भी है बाबा आओ, आकर हमको पतित से पावन बनाओ। ऐसे नहीं कहते कि बाबा हमें विश्व का मालिक बनाओ। सब कहेंगे पतित से पावन बनाओ। पावन दुनिया कहा जाता है सतयुग को, इनको पतित दुनिया कहेंगे। पतित दुनिया कहते हुए भी अपने को समझते नहीं, अपने प्रति घृणा नहीं रखते। तुम किसके हाथ का नहीं खाते हो? तो कहते हैं हम अछूत है क्या? अरे तुम खुद ही खुद को कहते हो। हाँ, बाबा भी <laughs> कहता है कि खुद ही कैसे कहते हैं खुद को, पतित तो सब है ना। तुम कहते भी हो हम पतित है, यह देवताएं पावन हैं। हाँ, मंदिरों में जाते हैं तो क्या कहते हैं देवताओं के आगे, हम नीच है, पापी है, पतित है, और देवताओं को कहते हैं तुम पावन हो। तो पतित को क्या कहेंगे? गायन भी है ना, अमृत छोड़ विष काहे को खाए, विष तो खराब है ना। बाप कहते हैं यह विष तुमको आदि मध्य अंत दुख देता है, परंतु इनको पॉइजन समझते ही थोड़ी है। जैसे अमली अमल बिगर रह नहीं सकता, शराब की आदत वाला शराब बिगर रह न सके। लड़ाई का समय होता है तो उनको शराब पिलाकर नशा चढ़ाए लड़ाई पर भेज देते हैं। नशा मिला बस समझेंगे हमको ऐसा करना है। उन लोगों को मारने का डर नहीं रहता है। कहाँ भी बॉम्ब्स ले जाकर बॉम्ब सहित गिरते हैं। गायन भी है, मुसलों की लड़ाई लगी, मिसाइल्स की लड़ाई का गायन है ना। राइट बात अभी तुम प्रैक्टिकल में देख रहे हो। आगे तो सिर्फ पढ़ते थे, पेट के मुसल निकाले, फिर यह किया। अभी तुम समझते हो पांडव कौन है, कौरव कौन है। स्वर्गवासी बनने के लिए पांडव ने जीते जी देह अभिमान से गलने का पुरुषार्थ किया। वो जो बताते हैं ना, पहाड़ पर चढ़े, एक्चुअल में इतनी ऊंच आत्मिक स्थिति बनाई, देह के भान से ऊपर चले गए, देही अभिमानी स्थिति करके देह के भान को गला दिया। तुम अभी यह पुरानी जूती छोड़ने का पुरुषार्थ करते हो। कहते हो ना, पुरानी जूती छोड़ नई लेनी है। बाप बच्चों को ही समझाते हैं।
बाप कहते हैं, मैं कल्प कल्प आता हूँ, मेरा नाम है शिव। शिव जयंती भी मनाते हैं। भक्ति मार्ग के लिए कितने मंदिर आदि बनाते हैं। नाम भी बहुत रख दिए हैं। देवियों के भी ऐसे नाम रख देते हैं। इस समय तुम्हारी पूजा हो रही है। यह भी तुम बच्चे ही जानते हो, जिसकी हम पूजा करते थे वह हमको पढ़ा रहे हैं। जिन लक्ष्मी नारायण के हम पुजारी थे वह अभी हम खुद बन रहे हैं। यह ज्ञान बुद्धि में है। सिमरन करते रहो, फिर औरों को भी सुनाओ। बहुत है जो धारणा नहीं कर सकते हैं। बाबा कहते हैं जास्ता जास्ती धारणा नहीं कर सकते हो तो हर्जा नहीं, याद की तो धारणा है ना। बाप को ही याद करते रहो। जिनकी Murli नहीं चलती है तो यहाँ बैठे सिमरन करे। यहाँ कोई बंधन झंझट आदि है नहीं। घर में बाल बच्चों आदि का वातावरण देख यह नशा गुम हो जाता है। यहाँ चित्र भी रखे हैं। किसको भी समझाना बहुत सहज है। वो लोग तो गीता आदि पूरी कंठ कर लेते हैं। सिख लोगों को भी ग्रंथ कंठ रहता है। तुमको क्या कंठ करना है? बाप को। तुम कहते भी हो बाबा यह है बिल्कुल नई चीज़। यह एक ही समय है जबकि तुमको अपने को आत्मा समझ एक बाप को याद करना है। पाँच हजार वर्ष पहले भी सिखाया था और कोई की ताकत नहीं जो ऐसे समझा सके। ज्ञान सागर है ही एक बाप, दूसरा कोई हो न सके। ज्ञान सागर बाप ही तुमको समझाते हैं। आजकल ऐसे भी बहुत निकले हैं जो कहते हैं हमने अवतार लिया है, इसलिए सच की स्थापना में कितने विघ्न पड़ते हैं। बाबा ने वैसे भी पहले ही कहा था कि जैसे आदि में झाड़ हिला था ना, वैसे अंत में भी झाड़ हिलेगा। अनेकों की बुद्धि निश्चय बुद्धि से संशय हो जाएगी। और जब ऐसी ऐसी बातें सुनते हैं ना कि यहाँ पे परमात्मा का अवतरण हो रहा है, यहाँ पे बाबा आ रहा है, तो अच्छे अच्छे पुराने पुराने भी उसमें बाबा का हाथ छोड़ देते हैं। तो ये भी तो एक विघ्न डालना हुआ ना। तो बाबा समझाते हैं, ज्ञान सागर बाप ही तुमको समझाते हैं। आजकल ऐसे भी बहुत निकले हैं जो कहते हैं हमने अवतार लिया है, इसलिए सच की स्थापना में कितने विघ्न पड़ते हैं। परंतु गाय गायन है ना, सच की नाव हिलेगी डुलेगी लेकिन डूबेगी नहीं। जो निश्चय बुद्धि है वो बाबा को कभी नहीं छोड़ेंगे। अब तुम बच्चे बाप के पास आते हो तो तुम्हारी दिल में कितनी खुशी होनी चाहिए। आगे यात्रा पर जाते थे तो दिल में क्या आता था, अभी घर बार छोड़ यहाँ आते हो तो क्या ख्यालात आते हैं?
हम बाप दादा के पास जाते हैं। बाप ने यह भी समझाया है, मुझे सिर्फ शिव बाबा कहते हैं, जिसमें प्रवेश किया है वह है ब्रह्मा, है ना। तन तो ब्रह्मा का है, परमात्मा उसमें प्रवेश करते हैं। बिरादरियां होती है ना, पहली पहली बिरादरी ब्राह्मणों की है, फिर देवताओं की बिरादरी हो जाती है। अभी दूरदेशी बाप बच्चों को दूरांदेशी बनाते हैं। तुम जानते हो आत्मा कैसे सारे चक्र में भिन्न भिन्न वर्णों में आई है। इसका ज्ञान दुरांदेशी बाप ही देते हैं। तुम विचार करेंगे अभी हम ब्राह्मण वर्ण के हैं, इसके पहले जब ज्ञान नहीं था तो शूद्र वर्ण के थे। हमारा है great great grandfather, great Shudra, great Vaishya, great Kshatriya, उनके पहले ग्रेट ब्राह्मण। बाबा ने सब वंशों के आज आगे आज ग्रेट शब्द यूज़ कर दिया। अब यह बातें सिवाय बाप के और कोई समझा न सके। इनको कहा जाता है दुरांदेश का ज्ञान। परमधाम का ज्ञान देते हैं बाबा। दूर देश में रहने वाला बाप आकर दूर देश का सारा ज्ञान देते हैं बच्चों को। तुम जानते हो हमारा बाबा दूर देश से इसमें आते हैं, ब्रह्मा बाबा के तन में आते हैं। यह पराया देश, पराया राज्य है। शिव बाबा को अपना शरीर नहीं है और वह है ज्ञान का सागर। स्वर्ग का राज्य भी उनको देना है, कृष्ण थोड़े ही देंगे, शिव बाबा ही देगा। कृष्ण को बाबा नहीं कहेंगे। बाप राज्य देते हैं, बाप से ही वर्षा मिलता है। अभी हद के वर्षे सब पूरे होते हैं। सतयुग में तुमको यह मालूम नहीं रहेगा कि हमने यह संगम पर 21 जन्मों का वर्षा लिया हुआ है। यह भी जानते हो हम 21 जन्मों का वर्षा आधा कल्प के लिए ले रहे हैं। 21 पीढ़ी यानी पूरी आयु। जब शरीर पूरा पूरा होगा तब समय पर शरीर छोड़ेंगे। बाबा कहते हैं जब शरीर बूढ़ा होगा ना तब समय पर शरीर छोड़ेंगे। जब सतयुग में अमर लोग क्यों कहते हैं? क्योंकि अकाले मृत्यु नहीं है। जैसे ही एवरेज डेढ़ सौ वर्ष की आयु होती है तब शरीर बूढ़ा होता है, तब ऑटोमेटिकली हमको साक्षात्कार होता है कि अब शरीर छोड़ना है, तो उसकी भी डेथ सेरेमनी मनाई जाती है क्योंकि खुशी खुशी शरीर छोड़ते हैं। जैसे सर्प पुरानी खल छोड़ नहीं लेते हैं, हमारा भी पाठ बजाते बजाते यह चोला पुराना हो गया है। तुम सच्चे सच्चे ब्राह्मण हो, तुम्हें ही ब्रह्मरी कहा जाता है।
तुम कीड़ों को आप समान ब्राह्मण बनाती हो। तुम्हें कहा जाता है कि कीड़ों को ले आकर बैठ भू भू करो। भ्रमरी भी भू भू करती है, फिर कोई को तो पंख आ जाते हैं, कोई मर जाते हैं। मिसाल सब अभी के हैं। तुम लाडले बच्चे हो। बच्चों को नूरे रत्न कहा जाता है। बाप कहते हैं नूरे रत्न, तुमको अपना बनाया है तो तुम ही हमारे हुए ना। ऐसे बाप को जितना याद करेंगे पाप कट जाएंगे और कोई को भी याद करने से पाप नहीं कटेंगे। कितनी गुह्य बात है। जब हम जानते हैं कि केवल एक शिव बाबा को याद करने से पाप कटते हैं, दूसरे कोई देहधारी को याद करते तो उल्टा वो और भी हिसाब किताब एंटेंगल होते हैं, बढ़ते हैं। तो क्यों ना हम उसके उस मीठे मीठे प्यारे प्यारे शिव बाबा को याद करें। बुद्धि भी यही कहती है और मन भी यही कहता है ना। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। वाह बाबा वाह, शुक्रिया बाबा शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट, जीते जी देह अभिमान से गलने का पूरा पुरुषार्थ करना है। इस पुरानी जुत्ती में ज़रा भी ममत्व न रहे। दूसरी पॉइंट, सच्चा ब्राह्मण बन कीड़ों पर ज्ञान की भूभू कर उन्हें आप समान ब्राह्मण बनाना है। जब भ्रमरी भी कीड़ों को जो पैप्यूला होता है उसको भू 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 करते रहती है, तब जाके उसमें से वो निकलता है और उड़ता है ना। अच्छा, आज का वरदान है होपलेस में भी होप पैदा करने वाले सच्चे परोपकारी संतुष्ट मणि भव। त्रिकालदर्शी बन हर आत्मा की कमजोरी को परखते हुए उनकी कमजोरी को स्वयं में धारण करने या वर्णन करने के बजाय कमजोरी रूपी कांटे को कल्याणकारी स्वरूप से समाप्त कर देना, कांटे को फूल बना देना, स्वयं भी संतुष्ट मणि के समान संतुष्ट रहना और सर्व को संतुष्ट करना। जिसके प्रति सब निराशा दिखाए ऐसे व्यक्ति व ऐसी स्थिति में सदा के लिए आशा के दीपक जगाना, अर्थात दिल शिकस्त को शक्तिवान बना देना। ऐसा श्रेष्ठ कर्तव्य चलता रहे तो परोपकारी संतुष्ट मणि का वरदान प्राप्त हो जाएगा। स्लोगन है, परीक्षा के समय प्रतिज्ञा याद आए तब प्रत्यक्षता होगी।
जब परीक्षा आए तो अपनी प्रतिज्ञा को याद कर ले कि हमने बाबा से क्या क्या वायदे किए हैं, तब बाबा को प्रत्यक्ष कर सकेंगे। अच्छा, ओम शांति। कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो, सत्य बोलो, सोच समझ कर बोलो। निमित्त भाव, निर्माण भाव, निर्मल वाणी। ओम शांति।